नमस्कार दोस्तों, Digital Gurukul में आप सभी का स्वागत है। दोस्तों, आज के सेशन आप सभी स्टूडेंट के लिए बहुत ही महत्वपूर्ण होने वाला है। अगर आप किसी भी एग्जाम की तैयारी करें, SSC, RAILWAY, mts, CGL या फिर सीएचएसएल या स्टेट लेवल की कोई भी एग्जाम हो, सभी के लिए महत्वपूर्ण सेशन रहेगा, क्योंकि आज के टॉपिक मैंने लिया है राष्ट्रपति से बनने वाले जितने भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बन सकते हैं वो सभी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन लिए हैं जो प्रीवियस ईयर आए हुए ही क्वेश्चन है, इसलिए सेशन को शुरू से लेकर अंत तक देखते रहिए। चलिए शुरुआत करते हैं। पहला क्वेश्चन दे रखा है, भारत में राष्ट्रपति का पद का प्रावधान किस अनुच्छेद से संबंधित है? ऑप्शन इधर का अनुच्छेद बयासी, ऑप्शन बी दे रखा है अनुच्छेद सेवेंटी नाइन, ऑप्शन सी दे रखा है अनुच्छेद बावन, ऑप्शन डी दे रखा है अनुच्छेद छप्पन। देखिए, अगर आपसे राष्ट्रपति के पद का प्रावधान दिया जाए, मोस्ट इंपोर्टेंट क्वेश्चन है, तो किसमें बात की गई है? देखिए राइट आंसर बात करेंगे तो राइट आंसर क्या हो जाएगा इसका? अनुच्छेद बावन। भारत में राष्ट्रपति पद का प्रावधान दिया गया है अनुच्छेद बावन में। अगर देखिए आपको बताना चाहूँगा यहाँ पर, अगर संसद की बात की जाए तो किस आर्टिकल में दे रखा है? संसद के आर्टिकल याद रखिए सेवेंटी नाइन में दे रखा है। अस्सी में पूछा जाए तो याद रखिए राज्यसभा के बारे में दे रखा है, और एट्टी वन दिया जाए तो याद रखिए लोकसभा के बारे में दिया है। इस तरह से याद रख सकते हैं, सरला से याद रख सकते हैं आप ट्रिक से कि कौन कौन से दे रखा है। सेवेंटी नाइन में संसद दे रखा है, र से मतलब राज्य से, राज्य के बारे में दे रखा है, और इक्यासी में लोकसभा के बारे में दे रखा है। ये सभी फैक्टर को आप याद रखिएगा। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर। क्वेश्चन दे रखा है, राज्य का प्रमुख कौन होता है? ऑप्शन ए दे रखा है किसी राज्य का राज्यपाल, ऑप्शन बी किसी राज्य का मुख्यमंत्री, ऑप्शन सी राज्य का राष्ट्रपति, भारत का राष्ट्रपति, ऑप्शन डी दे रखा है भारत का प्रधानमंत्री। राइट आंसर बताइए इसका। राइट आंसर हो जाएगा भारत का राष्ट्रपति। मैं 99% स्टूडेंट की बताना चाहूँगा कि इस, इस क्वेश्चन का आंसर गलत देते हैं। इसमें भारत का देखिए राज्य का प्रमुख कौन होता है, तो बहुत सारे स्टूडेंट राज्य का राज्यपाल लगा देते हैं, लेकिन याद रखिएगा भारत का राष्ट्रपति ही होता है। नेक्स्ट चलते हैं। क्वेश्चन दे रखा है, भारत के प्रथम राष्ट्रपति कौन थे? ऑप्शन इधर का Pandit Jawaharlal Nehru, option B Zakir Hussain, option C doctor Rajendra Prasad, option D दे रखा है डॉक्टर सर्वपल्ली राधाकृष्णन। राइट आंसर बताइए इसका। राइट आंसर की अगर बात करेंगे तो डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद। याद रखिए भारत के प्रथम राष्ट्रपति कौन थे? डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद। याद रखिए ये क्वेश्चन भी पूछा जा सकता है कि दो बार बनने वाले राष्ट्रपति कौन है? याद रखिएगा डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद ही है। अगर आपसे पूछा जाए मुस्लिम राष्ट्रपति कौन है, याद रखिए जाकिर हुसैन है। इस फैक्टर को भी आप याद रखिएगा। और भारत के पहले उपराष्ट्रपति पूछा जाए अगर आपसे तो उपराष्ट्रपति कौन है? डॉक्टर सर्वपल्ली राधाकृष्णन, याद रखिएगा। नेक्स्ट चलते हैं। क्वेश्चन दे रखा है, भारत की प्रथम महिला राष्ट्रपति कौन थी? ऑप्शन ए दे रखा है Indira Gandhi, option B Pratibha Devi Patil, option C Sucheta Kripalani, option D Sarojini Naidu. Right answer बताइए इसका।
राइट आंसर की बात करेंगे तो प्रतिभा देवी सिंह पाटिल याद रखिएगा, भारत की प्रथम महिला राष्ट्रपति थी। अभी की बात करेंगे तो द्रौपदी मुर्मू याद रखिएगा, द्रौपदी मुर्मू मुर्मू है और कौन से नंबर की है ये भी याद रखिएगा, पंद्रहवें नंबर की है। और देखिए आपसे क्वेश्चन पूछा जा सकता है कि इंदिरा गांधी भी प्रधानमंत्री रही क्या? बिल्कुल इंदिरा गांधी भी प्रधानमंत्री थी। अगर आप देखिए इन दोनों को बताइए कमेंट बॉक्स में, सुचेता कृपलानी कौन थी और सरोजिनी नायडू कौन थी, कमेंट बॉक्स में जरूर बताइएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन चलते हैं। क्वेश्चन दे रखा है भारत का प्रथम नागरिक कौन होता है? ऑप्शन ए दे रखा है भारत का राष्ट्रपति, ऑप्शन बी किसी राज्य का राज्यपाल, ऑप्शन सी भारत का प्रधानमंत्री, ऑप्शन डी भारत का उपराष्ट्रपति। राइट आंसर बताइए इसका। अगर देखिए राइट आंसर की बात करेंगे तो भारत का राष्ट्रपति होता है, भारत का प्रथम नागरिक भारत का राष्ट्रपति होता है। देखिए इनकी याद रखिएगा, अगर आपसे यहाँ पर दिया जाए कि ये मोस्ट इंपोर्टेंट क्वेश्चन है, वेतन की बात किया जाए, क्वालिफिकेशन की बात करें तो किस आर्टिकल में दे रखा है? अगर क्वालिफिकेशन की बात करें तो 58 आर्टिकल में दे रखा है। सत्तावन आर्टिकल में क्या दे रखा है कि राष्ट्रपति कितनी बार भी राष्ट्रपति बन सकता है, पुनः दोबारा से बनाया जा सकता है, ती, तीन बार बनाया जा सकता है, जितनी बार चाहे, ये याद रखिएगा। नेक्स्ट चलते हैं। क्वेश्चन दे रखा है भारत में राष्ट्रपति पद के लिए न्यूनतम आयु कितनी होना चाहिए? ऑप्शन इधर का पैंतीस वर्ष, ऑप्शन बी पच्चीस वर्ष, ऑप्शन सी तीस वर्ष, ऑप्शन डी इक्कीस वर्ष। राइट आंसर बताइए इसका। राइट आंसर क्या हो जाएगा? पैंतीस वर्ष। देखिए अगर आपसे राष्ट्रपति राष्ट्रपति राज्यपाल की बात करें, राज्यपाल तो दोनों की याद रखिएगा पैंतीस वर्ष होना जरूरी है, पैंतीस वर्ष, ठीक है। अगर आपसे लोकसभा का सदस्य बनने के लिए आयु पूछा जाए तो याद रखिए पच्चीस वर्ष है। प्रधानमंत्री के चुनाव लड़ते हैं तो याद रखिए उनकी आयु कितनी, पच्चीस वर्ष से सीमित है। अगर आपसे पूछा जाए यहाँ पर राज्यसभा की बात करेंगे तो राज्यसभा का बनने के लिए याद रखिए तीस वर्ष काफ़ी है, तीस वर्ष चलेगी। अगर आपसे देखिए इक्कीस वर्ष पूछा जाए तो पंचायत का चुनाव लड़ने के लिए कितनी आयु चाहिए, इक्कीस वर्ष चाहिए। इस फैक्टर को आप याद रखिएगा। चलते नेक्स्ट पर। क्वेश्चन दे रखा है लोकसभा एवं राज्यसभा में राष्ट्रपति कुल कितने सदस्यों को नामित कर सकता है? ऑप्शन इधर का बारह, ऑप्शन बी सोलह सदस्य, ऑप्शन सी दस सदस्य, ऑप्शन डी चौदह सदस्य। राइट आंसर बताइए इसका। राइट आंसर क्या हो जाएगा? चौदह सदस्य को नामित कर सकता है। देखिए राज्य यहाँ पर लोकसभा से दो सदस्य, राज्यसभा की बात करेंगे तो बारह सदस्य। क्वेश्चन पूछा जा सकता है कि राज्यसभा से कितने सदस्य को नामित करता है, तो बारह सदस्य। नेक्स्ट चलते हैं। क्वेश्चन दे रखा है तीनों सेनाओं का सर्वोच्च सेनापति कौन होता है? ऑप्शन ए दे रखा भारत का राष्ट्रपति, ऑप्शन बी किसी राज्य का मुख्यमंत्री, ऑप्शन सी किसी राज्य का राज्यपाल, ऑप्शन डी दे रखा भारत का प्रधानमंत्री। राइट आंसर बताइए इसका।
राइट आंसर क्या हो जाएगा? भारत का राष्ट्रपति। देखिए भारत का राष्ट्रपति की याद रखिएगा कि भारत का राष्ट्रपति तीनों सेनाओं का प्रमुख होता है, इस फैक्टर को आप याद रखिएगा। अगर इनको शपथ की बात करें, इनको शपथ कौन दिलाता है तो याद रखिएगा भारत के मुख्य न्यायाधीश दिलाते हैं, मुख्य सर्वोच्च न्यायालय के मुख्य न्यायाधीश दिलाते हैं, इसको याद रखिएगा। और मुख्य न्यायाधीश को कौन शपथ दिलाता है? राष्ट्रपति दिलाता है, याद रखिएगा। राज्यपाल को शपथ कौन दिलाता है, इसको भी याद रखिए। राज्यपाल की बात करेंगे तो राज्यपाल को भी भारत का राष्ट्रपति ही दिलाता है। नेक्स्ट चलते हैं। क्वेश्चन दे रखा है, राष्ट्रपति का चुनाव कितने वर्षों के लिए होता है? ऑप्शन ए का चार वर्ष, ऑप्शन बी दो वर्ष, ऑप्शन सी पाँच वर्ष, ऑप्शन सी छः वर्ष है। राइट आंसर बताइए इसका। राइट आंसर हो जाएगा पाँच वर्ष के लिए, याद रखिएगा राष्ट्रपति का चुनाव होता है पाँच वर्ष के लिए होता है। उसके बाद दोबारा से इलेक्शन होता है तो याद रखिएगा दोबारा से नियुक्ति की जा सकती है। इस पे यहाँ पे याद रखिएगा इनका चुनाव होता है। अगर आपसे पूछा जाए तो राष्ट्रपति का चुनाव होता है। अगर आपसे पूछा जाए कि प्रधानमंत्री का चुनाव होता है तो याद रखिए प्रधानमंत्री का कोई चुनाव नहीं होता है, नियुक्ति होती है। नेक्स्ट चलते हैं। क्वेश्चन दे रखा है भारत का राष्ट्रपति को कौन शपथ दिलाता है? ऑप्शन ए का सर्वोच्च न्यायालय का मुख्य न्यायाधीश, ऑप्शन बी भारत का मुख्य न्यायाधीश, ऑप्शन सी किसी राज्य का राज्यपाल, ऑप्शन डी भारत का प्रधानमंत्री। देखिए अगर आपसे क्वेश्चन पूछा जाए राष्ट्रपति को शपथ कौन दिलाता है, राइट आंसर बताइए। राइट आंसर क्या हो जाएगा? सर्वोच्च न्यायालय का मुख्य न्यायाधीश, याद रखिएगा ये राष्ट्रपति को शपथ दिलाता है। और न्यायाधीश को कौन दिलाता है? मुख्य न्यायाधीश को राष्ट्रपति दिलाता है, याद रखिएगा। नेक्स्ट चलते हैं। क्वेश्चन दे रखा है भारत के मुख्य न्यायाधीश को पद की शपथ कौन दिलाता है? ऑप्शन ए देखा भारत का राष्ट्रपति, ऑप्शन बी किसी राज्य का मुख्यमंत्री, ऑप्शन सी दे रखा है किसी राज्य का राज्यपाल, ऑप्शन डी भारत का प्रधानमंत्री। राइट आंसर बताइए इसका। राइट आंसर क्या हो जाएगा? भारत का राष्ट्रपति, याद रखिएगा मुख्य न्यायाधीश को शपथ कौन दिलाता है? भारत का राष्ट्रपति दिलाता है। ये क्वेश्चन, एक क्वेश्चन बताइएगा मुख्यमंत्री को कौन शपथ दिलाता है, ये बताइएगा। नेक्स्ट चलते हैं। क्वेश्चन दे रखा है भारत के प्रथम मुसलमान राष्ट्रपति कौन थे? ऑप्शन ए दे रखा है APJ Abdul Kalam, option B दे रखा है Mohammad Hidayatullah, option C Fakhruddin Farooq Fakhruddin Ali Ahmed, option D Zakir Hussain. Right answer बताइए। राइट आंसर की बात करेंगे तो ऑप्शन डी हो जाएगा डॉक्टर जाकिर हुसैन, याद रखिएगा भारत के प्रथम मुसलमान राष्ट्रपति थे। नेक्स्ट चलते हैं। क्वेश्चन दे रखा है संसद के दोनों सदनों की संयुक्त बैठक कौन, बैठक कौन बुलाता है? ऑप्शन ए दे रखा भारत का राष्ट्रपति, किसी राज्य का मुख्यमंत्री, ऑप्शन सी दे रखा किसी राज्य का राज्यपाल, ऑप्शन डी दे रखा भारत का प्रधानमंत्री। देखिए आपसे पूछा जाए कि दोनों सदनों की बैठक की संयुक्त बैठक बैठक का प्रावधान किस अनुच्छेद में दिया है, तो याद रखिएगा 108 में राष्ट्रपति दोनों सदनों दोनों सदनों को की बैठकों को बुलाया जा सकता है, लोकसभा राज्यसभा को दोनों को बुलाया जा सकता है राष्ट्रपति के पर्याप्त पर्यंत पर, याद रखिएगा। और संसद के दोनों सदनों की बैठक कौन बुलाता है? राइट आंसर बताइए।
राइट आंसर हो जाएगा भारत का राष्ट्रपति, याद रखिएगा दोनों सदनों की बैठक को बुलाता है और आर्टिकल किसमें दे रखा है? 108 में दे रखा है। नेक्स्ट चलते हैं। क्वेश्चन दे रखा है निर्विदो निर्विरोध चुने गए राष्ट्रपति कौन थे? ऑप्शन ए दे रखा है doctor APJ Abdul Kalam, option B Mohammad Hidayatullah, option C Neelam Sanjiva Reddy, option D देखा है जाकिर हुसैन। राइट आंसर बताइए इसका। राइट आंसर क्या हो जाएगा? नीलम संजीव रेड्डी, याद रखिएगा निर्विरोध चुने गए राष्ट्रपति। निर्विरोध का मतलब होता है कि इनके सामने कोई खड़ा नहीं हुआ, ये डायरेक्ट चुने गए हैं, याद रखिएगा। ये राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी। नेक्स्ट चलते हैं। क्वेश्चन दे रखा है भारत का राष्ट्रपति आपातकाल की घोषणा कौन से अनुच्छेद के तहत कर सकता है? ऑप्शन ए दे रखा अनुच्छेद छप्पन, ऑप्शन बी अनुच्छेद सेवेंटी नाइन, ऑप्शन बी तीन सौ इकसठ, ऑप्शन डी तीन दो तीन सौ छप्पन। राइट आंसर बताइए इसका। राइट आंसर हो जाएगा अनुच्छेद तीन सौ छप्पन, याद रखिएगा। राष्ट्रपति आपातकाल की घोषणा कर सकता है, याद रखिए तीन सौ छप्पन में राष्ट्रपति शासनकाल दे रखा है। तीन सौ बावन पूछा जाए तो याद रखिएगा राष्ट्रपति शासन का काल नहीं होता है, ये याद रखिएगा राष्ट्रीय आपातकाल होती है। तीन सौ साठ पूछा जाए तो याद रखिए वित्तीय आपातकाल होती है, इस फैक्टर को याद रखिएगा। नेक्स्ट चलते हैं। क्वेश्चन दे रखा है भारत के राष्ट्रपति पद में लगातार दो बार राष्ट्रपति कौन चुने गए थे? ऑप्शन देखा है doctor APJ Abdul Kalam, option B doctor Rajendra Prasad, option C Neelam Sanjiva Reddy, option D दे रखा जाकिर हुसैन। राइट आंसर बताइए इसका। राइट आंसर क्या हो जाएगा? Option C Neelam Sanjiva Reddy. देखिए अगर आपसे दो बार राष्ट्रपति, देखिए यहाँ पर राइट आंसर की बात करूंगा तो ऑप्शन बी राइट आंसर होगा, ये आंसर गलत है, सी आंसर नहीं है। डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद याद रखिएगा दो बार राष्ट्रपति बन चुके हैं। नीलम संजीव रेड्डी की बात करेंगे तो याद रखिएगा निर्विरोध राष्ट्रपति हैं, तो राइट आंसर ऑप्शन बी होगा। ठीक है, नेक्स्ट चलते हैं। क्वेश्चन दे रखा है वर्तमान में भारत के राष्ट्रपति कौन है? ऑप्शन ए देखा Mamata Banerjee, option B Sonia Gandhi, option C दे रखा रामनाथ कोविंद, ऑप्शन डी दे रखा है द्रौपदी मुर्मू। राइट आंसर बताइए इसका। राइट आंसर क्या हो जाएगा? द्रौपदी मुर्मू, याद रखिए भारत वर्तमान में भारत के राष्ट्रपति कौन है? द्रौपदी मुर्मू है। नेक्स्ट क्वेश्चन चलते हैं। क्वेश्चन दे रखा है संघ लोक सेवा आयोग यूनियन पब्लिक सर्विस कमीशन के सदस्यों को कौन नियुक्त करता है? ऑप्शन ए दे रखा है भारत का राष्ट्रपति, ऑप्शन बी दे रखा है किसी राष्ट्र किसी राज्य का मुख्यमंत्री, ऑप्शन सी दे रखा है राज्य का राज्यपाल, ऑप्शन डी भारत का प्रधानमंत्री। राइट आंसर बताइए इसका। देखिए राइट आंसर क्या हो जाएगा? भारत का राष्ट्रपति। राइट आंसर हो जाएगा भारत का राष्ट्रपति, याद रखिएगा। नेक्स्ट चलते हैं। क्वेश्चन दे रखा है लोकसभा का विघटन करने की शक्ति किसके पास है? ऑप्शन ए दे रखा है भारत के राष्ट्रपति के पास, ऑप्शन बी दे रखा है किसी राज्य का मुख्यमंत्री के पास, ऑप्शन सी दे रखा है किसी राज्य का राज्यपाल के पास, ऑप्शन डी दे रखा है भारत का प्रधानमंत्री। राइट आंसर बताइए इसका। राइट आंसर क्या हो जाएगा? भारत के राष्ट्रपति के पास ही शक्ति होती है लोकसभा का विघटन करने की शक्ति, याद रखिएगा। नेक्स्ट चलते हैं।
क्वेश्चन दे रखा है, संविधान में राष्ट्रपति का शासन का प्रावधान किस अनुच्छेद में दे रखा है? देखिए राष्ट्रपति के शासन की बात कर रहे हैं तो याद रखिए राष्ट्रपति के शासन की बात करेंगे तो अनुच्छेद तीन सौ छप्पन में, याद रखिएगा तीन सौ छप्पन में। राइट आंसर तीन सौ छप्पन, देखिए यहाँ पर अलग अलग दे रखा है तो याद रखिए राइट आंसर तीन सौ छप्पन हो जाएगा। राष्ट्रपति शासन का प्रावधान की बात करेंगे तो तीन सौ छप्पन हो जाएगा, इसको याद रखिएगा। अगर आपसे पूछा जाए यहाँ पर ये ये गलत है, तीन सौ तीन सौ बावन में राष्ट्रपति, यहाँ पर राष्ट्रपति का नहीं बारे में नहीं दे रखा है, यहाँ पर राष्ट्रीय आपातकाल दे रखा है, राष्ट्रीय आपातकाल, राष्ट्रीय आपातकाल याद रखिएगा कौन से अनुच्छेद में दे रखा है, तीन सौ बावन में, तीन सौ छप्पन में याद रखिएगा राष्ट्रीय, देखिए राष्ट्रपति आपातकाल, राष्ट्रपति आपातकाल ये याद रखिएगा। अगर आपसे पूछा जाए कि राष्ट्रपति का क्षमादान का कौन से आर्टिकल में दे रखा है तो सेवेंटी वन में क्षमादान, क्षमादान दे रखा है। इकसठ की बात करेंगे तो राष्ट्रपति का महाभियोग के बारे में दे रखा है। अट्ठावन में बात करेंगे तो क्वालिफिकेशन दे रखा है। सत्तावन में राष्ट्रपति को चुने जाने के बता, बारे में बताया है कितनी बार भी चुना जा सकता है। और याद रखिएगा चौवन में निर्वाचन मंडल के बारे में दे रखा है। पचपन में निर्वाचन विधि के बारे में दे रखा है। और याद रखिए उनसाठ में, उनसाठ में वेतन के बारे में दे रखा है। साठ में शपथ के बारे में दे रखा है। मैंने सभी आर्टिकल आपको बार बार रिवाइज करा दिया है ताकि आपको कोई दिक्कत ना हो। दोस्तों आज का सेशन यहीं तक रहेगा। अगर आपको कोई भी डाउट आता है अगर तो आप कमेंट करके पूछ सकते हैं। और अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सभी स्टूडेंट चैनल को सब्सक्राइब जरूर करिएगा। मिलते हैं फिर आपसे नेक्स्ट सेशन में।